इस मॉड्यूल में आपके सामने स्लाइड पे एक टेबल नज़र आ रहा है। इससे पिछले मॉड्यूल में हमने जो quasi–Experimental Designs हैं उनकी इकसाम को देखा था और उनमें से हम अब देखेंगे इस स्लाइड में कि कौन से डिज़ाइन को अगर आप इस्तेमाल करें तो कौन से थ्रेट्स टू इंटरनल वैलिडिटी या एक्सटर्नल वैलिडिटी ऑफ फाइंडिंग्स हैं जो इसमें कंट्रोल हो जाते हैं और कौन से अनचेक्ड रह जाते हैं। हमने इससे पहले ये बात कर रखी है कि रिसर्च डिज़ाइंस का मकसद इन एक्सटर्नल या internal threats to validity of findings को कंट्रोल करना है ताकि हमारा अपने आउटकम्स पे, रिजल्ट्स ऑफ स्टडीज़ की फाइंडिंग जो हमारी हैं उन पे हमारा एतमाद कायम हो। अब आप देखिए मिसाल के तौर पे इसमें जो पहला हमने लिखा हुआ है non equivalent control group design. इस डिज़ाइन में अगर आप देखिए तो वो ये जितने प्लस के निशान आपको नज़र आएंगे ये वो थ्रेट्स हैं जिनको ये डिज़ाइन कंट्रोल करता है, यानी ये अगर ये डिज़ाइन इस्तेमाल किया जाए तो ये वाले थ्रेट जो हैं ये कंट्रोल हो जाते हैं। ऐसे तमाम जिनमें प्लस का निशान है और उसके गिर्द ब्रैकेट बनी हुई है, ये वो थ्रेट्स हैं जो असल में इन स्टडीज़ से मुतल्लिक ही नहीं होते जिनमें ये डिज़ाइन इस्तेमाल हो रहे होते हैं। और नेगेटिव साइन या जो डैश का निशान बना हुआ है, जिन भी बॉक्सेस में ये निशान है उसका मतलब है ये वो थ्रेट्स हैं जो इस डिज़ाइन को आप इस्तेमाल करेंगे भी तो ये थ्रेट्स कंट्रोल नहीं होते, ये आपके रिजल्ट्स पे असरअंदाज होते रहते हैं। जितने नेगेटिव साइंस कम होते जाएंगे किसी भी डिज़ाइन के सामने, उतना वो डिज़ाइन ज़्यादा ट्रस्टेबल होता जाता है in terms of our trust on the findings of that particular research. तो आप देखिए कि इनमें भी अब वो जो प्री एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइंस के मुकाबले में यहाँ आपको इस टेबल में नेगेटिव साइंस जो हैं वो कम नज़र आ रहे हैं कंपैरेटिवली, लेकिन अब भी आपके पास अनकंट्रोल्ड जो है वो बहुत सारे वेरी थ्रेट्स मौजूद हैं जो इन डिज़ाइंस को इस्तेमाल करते हुए हैं। यहाँ मेरा पॉइंट फिर वही है कि ये डिज़ाइंस इस्तेमाल करना कई दफ़ा नागुज़ीर होता है, कोई ऑप्शन नहीं होती आपके पास गिवन सिचुएशन में जिसमें आप एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं, तो इनको इस्तेमाल तो करना होता है। अब जब मेरी नज़र में ये रहेगा कि मैं जो डिज़ाइन इस्तेमाल कर रहा हूँ उसके नतीजे में कौन से थ्रेट्स एग्जिस्ट करते हैं, तो मैं अपनी इंटरप्रिटेशन ऑफ रिजल्ट्स के वक्त उन थ्रेट्स को डिस्कस कर सकता हूँ, उनके नतीजे में होने वाले अवामिल या फैक्टर्स जो मेरे रिज़ल्ट को इफ़ेक्ट करते थे उनको बयान करके उनको मिटिगेट करने के तरीके बता सकता हूँ।
आप देखिए कि इसमें फ़र्ज़ कर लीजिए कि आप नॉन इक्विवेलेंट डिज़ाइंस को आप ले लेते हैं पहले वाले को, तो इसमें मिसाल के तौर पे अगर आप ले लें तो रिग्रेशन का इफ़ेक्ट जो है वो कंट्रोल नहीं हो रहा। अब जब मुझे ये पता चल जाएगा कि मैंने ये डिज़ाइन इस्तेमाल किया था, इस डिज़ाइन के इस्तेमाल करते वक्त ये एक थ्रेट मौजूद था जो रिज़ल्ट्स को को इनवैलिड बना सकता है, तो मैं अपने इंटरप्रिटेशन ऑफ रिज़ल्ट्स या उसके राइटअप के वक्त मैं इसका ज़िक्र करूँगा कि ये थ्रेट मौजूद था, तो इस थ्रेट के नतीजे में रिज़ल्ट्स में किस तरह की इनवैलिडिटी एक्सपेक्टेड है, और मैं उस इनवैलिडिटी के नतीजे में आप इन रिज़ल्ट्स पे ट्रस्ट करें या ना करें, इसके लिए मेरे पास क्या आर्गूमेंट मौजूद है। तो आप इस तरीके से इनको देख सकते हैं जी।